दोस्तों हमारे यूटूब जनल एश्टो ग्यान में आपका फिर से हार्दिक स्वावत है हमारा आज का जो टोपिक उन इस्त्रियों के लिए हैं जो अपने पत्ति को अपने वश में करना चाहता है यानि कि सोतन से चुटकारा पाने के अचूब उपाई है सोतन से चुटकारा को बले ही वीते जमाने में पत्ति की दूसरी पत्तनी के तोड़ पर समाज्रिक मानते हैं मिली हुई हो लेकिन आज दुनिया के किसी भी कोने में इसे अनैतिक समझा जाता है सोतन किसी भी पत्तनी का सुख चैन छीनने वाली होती है इसलिए कोई भी स्थ्रिक कभी नहीं चाहेगी कि उसका पत्तनी यानि प्राय स्थ्रीक के साथ प्रेम समंध्र कायम करें वैसे सोतन से चुटकारा पाने का उर्थ है पत्ती को अपने वश्मे करना ने कि किसी इस्थ्रीक को पत्ति से दूर करना तो जानने के लिए अगर आपने अभी तक हमारे यूटुब चैनल हैश्टो यान को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब जो कर ले आपको क्या करना है, गुरुवार या शुपुरुवार की राति की समें, रात के समय कोई बाराम बज़े पती के सीर신 के कुछ बाल भी न बताएं काट ने इन्ही किसी ऐसे स्तान पर छुपा दें, जहां आपके पतिया किसी की भी वहाँ पर नजन न पड़ें कुछ दिनों के बाद इन बालों को जलाकर अपने पैरों से कुछल दे इस टोटी से आपके पती की बुर्दी में सुधार जुरूर आएगा दूसरा उपाई साबूत उर्द की काली दाल की 38 दाने वे चावल की 40 दाने लेकर उन्ही एक गड़े में डबा दे फिर उसके उपर से नेबु ने चोड़ते वे सोतन का नाम देते वे प्रातना करें कि वो आपके पती से हमेशा के लिए दूर हो जाए अधिक जानकारी के लिए हमारे दिये गए नंबर परसंट तरब करें आज के लिए इतना ही जल्द मिलते एक ने टोपिक के साथ हमारी आज की वीडियो लाइक से और सब्सक्राइब करना नहीं बुलें वीडियो देखने के लिए बहुत लोग धन्यवाद